हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Flowers and kitchen garden channel पर मैं Kavita आप सभी दोस्तों का फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, मानसून सीज़न है और इस सीज़न में आप अपने प्लांट्स को प्रोपगेट कर ही रहे होंगे, लेकिन इस सीज़न में कुछ जो बल्ब वाले प्लांट होते हैं या जिनमें कॉडेक्स होता है वो प्लांट थोड़े स्ट्रेस में चले जाते हैं, तो उससे रिलेटेड भी आज ये जानकारी होने वाली है। और कुछ प्लांट जो बल्ब वाले होते हैं जैसे कि रेन ले लिए तो उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो कुछ हैं कुछ नहीं है ऐसे प्लांट। लेकिन आज हम नोलिना पाम के बारे में बात करेंगे जो कि एक खूबसूरत कॉडेक्स लिए हुए एक प्लांट है और इसे आप ponytail प्लांट के नाम से भी जानते हैं, जो कि बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। देखिए इसकी पत्तियां ही काफ़ी खूबसूरत होती है, लेकिन पत्तियों के साथ साथ इसका जो कॉडेक्स होता है ना, वो इसकी खूबसूरती को और ज़्यादा बढ़ा देता है। आप चाहें तो आप इसे किसी भी जगह लगा सकते हैं। तो आज पूरी वीडियो इसी से रिलेटेड है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए, और अगर मेरे चैनल पर नहीं हुए तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर ये जो प्लांट है वो मैंने एक छोटी सी जो वेस्ट मटेरियल की जो मटकी थी मैंने उसमें लगा दिया था। ये मेरा किचन में यूज़ होने वाला पॉट था, तो इस ये थोड़ा टूट सा गया था, मिट्टी का है ये और टूट गया था, उस वजह से मैंने इसमें लगा दिया है। तो इसकी जितनी साइज़ है ना, तो इसका कॉडेक्स उतना ही बड़ा होगा। तो ये प्लांट अगर आप पॉट साइज़ की बात करें तो उतने जितने में आप इसे बड़ा करना चाहते हैं, जितना बड़ा करना चाहते हैं उतने बड़े गमले में लगा दीजिए। अगर आप इसे ग्राउंड फ्लोर में लगा देंगे ना तो काफ़ी बड़ा इसका कॉडेक्स हो जाता है और आप सोच भी नहीं सकते हैं, एक कोकोनट ट्री के बराबर ये प्लांट ऊपर तक जा सकता है। और मैंने इसे छोटे से छः इंच के इसमें पॉट में लगाया है, तो ये ज़्यादा बड़ा नहीं हुआ है, लेकिन बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें ग्रोथ हुई है। इसका कॉडेक्स काफ़ी बड़ा हो गया है, काफ़ी हार्ड है। बारिश में अगर इसमें ज़्यादा पानी चला जाए ना तो ग्राउंड फ्लोर में लगा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पॉट में अगर लगा है तो आप ध्यान रखिए कि इसके कॉडेक्स के गलने के चांसेस ज़्यादा ना बढ़ जाए, यानी कि ज़्यादा ओवर वाटरिंग इसको ना हो, उसका ध्यान रखिए आप बहुत। और पिछले साल मैं लेके आई थी तो ये इसका आधा था, यानी कि बहुत छोटा प्लांट था ये। मैंने ला करके इसे ऐसे ही ये वेस्ट मटेरियल रखा हुआ था तो इसमें लगा दिया था और इसमें काफ़ी अच्छे से चल गया। देखिए इसकी स्टेम, स्टेम तो नहीं होती है इसका कॉडेक्स, और इसके ऊपर बस ये थिक सी जो लीव्स का बंडल होता है बस ये होता है, और ये काफ़ी थिक हो गया और न्यू न्यू लीव्स भी बहुत सारी निकलने लगी है इसमें। तो ओवर वाटरिंग बहुत ज़्यादा होती है इस प्लांट में, तो ध्यान रखिए। और पॉट साइज मैंने आपको बता ही दिया है, जितने बड़े गमले में लगाएंगे उतना ही ये फैलता है और उतना ही इसका कॉडेक्स बड़ा होता जाता है। इसके कॉडेक्स में ही से छोटे-छोटे बेबी प्लांट्स बनते हैं और छोटे-छोटे बेबी पप्स निकलते हैं। जो नीचे कॉडेक्स है ना उसमें से छोटे-छोटे बेबी पप्स निकलते हैं, इसी तरीके के उनमें से इस, इसी तरीके की लीव्स निकलने लगती है।
और जब वो मीडियम साइज़ के हो जाए, आपको ऐसा लगे कि हाँ अब ये मेच्योर हो चुके हैं, इनकी रूट्स दिख रही है, तब आप उसे, उन्हें काट करके निकाल लीजिए और आप कहीं भी दूसरा प्लांट बना सकते हैं। अगर हम आप इसकी सॉइल मिक्स की बात करें तो सॉइल मिक्स इसको एक एक हिस्सा गोबर खाद, एक हिस्सा आप इसको गार्डन सॉइल और एक हिस्से में आप कंस्ट्रक्शन सैंड और आप इसमें बालू रेत भी मिला सकते हैं, दोनों चीज़ मिला सकते हैं या कोकोपीट भी आप उसमें मिक्स कर सकते हैं तो वेल ड्रेन सॉइल बनती है। पॉट के नीचे आप ड्रेनेज सिस्टम अच्छा रखने के लिए कोई भी कपड़ा या कुछ भी कंकड़ पत्थर कुछ भी रख सकते हैं उसमें, ताकि उसमें से पानी बह के निकल जाए, मिट्टी बह कर ना निकले। अगर आप पॉट में लगा रहे हैं तो देखिए अगर आप इसे गार्डन में लगा रहे हैं ग्राउंड फ्लोर में तो ग्राउंड फ्लोर में लगाने में तो इसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई ड्रेनेज सिस्टम की खास ज़रूरत नहीं है, ये इजीली चलता रहता है। आप इसे अगर पाँच छः दिन तक, एक हफ़्ते तक पॉट में अगर लगाए और पानी भी नहीं देंगे ना तो भी ये प्लांट इजीली सर्वाइव करता रहेगा, क्योंकि इसका जो कॉडेक्स होता है ना, ये उसमें पानी स्टोर करके रखता है। इसीलिए ओवर वाटरिंग से इस प्लांट को आपको बचाना है। पाम इसका नाम है, लेकिन ये बिल्कुल पाम की तरह नहीं है। आप इसे बिल्कुल पाम की तरह ट्रीट मत कीजिएगा। ये प्लांट बिल्कुल भी पाम की तरह रिएक्ट करने वाला प्लांट नहीं है। आप इसे पाम की तरह ट्रीट मत कीजिएगा, क्योंकि जैसे ही आप इसे पाम की तरह ट्रीट करेंगे ना, ये डाई हो जाएगा। इसलिए इससे रिलेटेड जो मैं आपको जानकारी दे रही हूँ, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा और उसे फॉलो कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इसके ऊपर फर्टिलाइजर की अगर बात करें तो इसे बहुत ही कम फर्टिलाइजर चाहिए। आप साल में एक बार भी इसे फर्टिलाइज करेंगे तो बहुत है। इसे एक बार बारिश का पानी दे दीजिए तो ये बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। आप इसे कंटिन्यूअस बारिश के पानी में मत रखिए। मैंने भी इसीलिए इसको थोड़ा शेड में ला के रख दिया है। इंडोर ये रह जाएगा लेकिन विंडो की तरफ। इसे सनलाइट पसंद है, आप इसे धूप में भी रख सकते हैं, बस ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा ठंड इसको थोड़ी कम पसंद है। लेकिन ग्राउंड फ्लोर में लगा है तब तो आप इसे शेड में नहीं रह सकते ना, इसको रख नहीं सकते हैं आप, तो आप इसे उससे वहीं छोड़ दीजिए। थोड़ा सा डॉर्मेंसी में चला जाता है कोई भी सीजन आता है तो, और ये वापस से ग्रो होने लगता है। तो जब ग्राउंड फ्लोर में लगा है तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। बस हाँ, इसे अगर पॉट में लगाया है तो थोड़ा सा गर्मी और थोड़ा सा सर्दी से इसे बचा लीजिए। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड अगर आपको मुझसे कोई भी बात पूछनी है, कोई भी आपको चीज़ समझ में नहीं आई है या और कोई क्वेश्चन आपके दिमाग में आ रहा है तो आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं और मैं उसके आंसर ज़रूर करूंगी। I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर नहीं हुए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन ऑल पे प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं flowers and kitchen garden name से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।